नमस्ते दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल हैपी गार्डनिंग विच्छाया में बहुत-बहुत स्वागत है मैं 10-15 साल से अपने टेरिस पे सब्जया लगाती हूँ अभी भी मैंने कुछ बैंगन, टामाटर, मिर्ची, पत्ता गुबी ऐसी सब्जया लगाई है उन्हें लगाने के लिए मैं ऐसे कंटेनर उजस करती हूँ ये फलों के पुराणे कंटेनर है कंटेनर बडा हНआउने से क्या होता है आप गारे फलने गरोद होती है इब एंगन की पेड़े, पौदे बहुत अच्छी ग्रोथ हुई है इनकी, पत्ते भी देखो कितने बड़े-बड़े हो गए, इसे हाथ से भी बड़े-बड़े पत्ते हो गए, अगर गंबला छोटा होता है तो इतने अच्छी ग्रोथ नहीं होती, इसमें फूल भी बहुत आ रहे है, हल्बी, और मेरे कंटेन कंटेनर की मिट्टी आप देख सकते है, कितनी बुरबुरी है, इसमें मैं बहुत ज़्यादा कंपोज डालती हूँ, मिट्टी का कम यूज़ करती हूँ, उसे गंबले भी हलके होते है, अपनी टेरेस पे ज़्यादा बेड़ भी नहीं आता, दोस्तों अगर अभी तक आप यह मेरे पुराने गंबलों की मिट्टी है, तीन-चार दिन मैंने इसे सुखाने के लिए इसे खुली रखी थी दूप में, ताकि इसमें अगर कोई फंगस है, कीट है तो वो दूप से मर जाती है, अभी इस मिट्टी हम तायार करते हैं, इसमें मैंने डाला है कोको पीट, अब हम लेंगे गोबर की खाथ, गोबर की खाथ में 30% लेती हूँ, और अभी आएगे कुछ नीम खली, और अगर आपके पास राख है तो राख भी मिलाएंगे, राख भी फंगिसाइड का काम करती है, मेरे पास आभी नहीं है, उमें उसमें राग बाद में भी में डाल सक लस्ति में, मिठी को में अच्छी तरह से मिला लेते हैं, कंटेनर को मैंने चारों तरब से अर नीचे से भी प्लास्टिक शीट से कवर किया हैं, और नीचे के शीट मैंने झेड़ भी किया है ताकि पानी नीचे से बह जाए, ज़ाधा इसके उपर मैंने थोड़ से इट के टुकड़े रखे प्लास्टिक जगह पर रखने के लिए और उसके उपर डालते हैं नारियल के छिलके बाजु में लगने के लिए अगर आपके पास शेडनेट का कपड़ा है तो आप वो भी लगा सकते हैं वो आपका चॉइस है इसके उपर हम सुखे पत्ते डालेंगे अभी जब हम बाजार से भाजी लाते हैं तो उससे जो कि चनवेस निकलता है वो आपका भी भी फैंकेंगे नहीं डस्बीन में वो सब सुखा कर रख देंगे मैं इस सब ऐसे सुखा कर बोरी भर के रखती हूँ इस कंटेनर में मैं आधे से ज़्यादा सुखा मटेरियल डालूंगी और उससे प्रेस करेंगी उससे ज़्यादा असे दबा दबा के इसे भरना है अब इस पे उपर मिट्टी डालेंगे मेरी ये पुराने मिट्टे में भी बहुत ज्यादा और्गेनिक मिटेरियल था ये सारे आप देखरें मूंफली के चिलके ही वह ज्यादा जल्दी डिकंपोज नहीं होते लेकिन बाद में उनका भी खाद बन जाता है और सुखे पत्ते अगरे डालने से मिट्टी आवारी हलकी होती है ऐसे ये ग्रोबैक भी हम इसी तरह से भरेंगे कुछ जनों में नीच्चे का मटेरियल डिकंपोज होके उसका भी खाद बन जाता है तो हमारे पोदों के लिए वह फाइदे मंद रहता है आप हमेशा घर में सुखे पत्ते बोरी भरके रखे अगर आपके घर में कोई पेड़े या आपके गली में कोई है पास में है तो वहाँ से आप पत्ते ला सकते हैं वह हमारे कंपोस्टिंग में भी काम आते है और ऐसे कंटेनर भरने में भी काम आते है अब ही मैं आट-दस दिन के लिए इसे एक कंटेनर है से रखूंगी तो हम देखे कि उसके आट-दस बारा दिन में इसकी मिट्टी और निचे जाती है तो उसके बाद मैं इसमें सैपलिंग लगाऊंगी मैंने भिंडी की सैपलिंग घर पर ही तयार किये कुछ गवार फली के तब लगाने लगते समय में इसमें और मिट्टी आड़ करूंगी दोस्तो आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज लाइक करें और शेयर करें अपले फैमिली और फ्रेंड के साथ देखो कितना वेट कम हो गया इसका हम इसलिए हम इसे उठा सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह पर ले जा सकते हैं और इसमें हमारे टेरिस पर वजन जादा नहीं आता यह मेने तो आप भी अगर सब जया लगना चाहते तो इसी तरह से गंटेर भरते तो आपको इसका बहुत अच्छा डिजर्ट मिलेगा थैंक्स पर वाचिंग हैपी गार्डनिंग